कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए भूषण साइंस प्लस को और करें अपने फार्मा एंड nursing का सपना साकार। Download the app now.
Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bhushan science YouTube channel पे और भूषण साइंस प्लस की ऐप पे। आज हम लोग बात कर रहे हैं MP PNST की। MP PNST जो है ये एक ऐसी एंट्रेंस एग्जाम है जो मध्य प्रदेश में bsc nursing के एडमिशन के लिए ली जाती है। तो हम बात करने वाले हैं MP pnst 2023 के एप्लीकेशन फॉर्म की, जिसकी एप्लीकेशन फॉर्म की डेट्स आ चुकी है। इस वीडियो में हम लोग एलिजिबिलिटी, एग्जाम पैटर्न, डॉक्यूमेंट्स, कैसे आपको फॉर्म भरना है, ये सब कुछ हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं MP PNST के रिगार्डिंग। सबसे पहले हम बात करते हैं MP PNST के डिटेल के बारे में। तो ये जो एग्जामिनेशन है, ये जो MP PNST जिसे हम कहते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है Madhya Pradesh pre nursing selection test. ये एक गवर्नमेंट बॉडी करवाती है जिसको हम बोलते हैं Madhya Pradesh professional examination board, मतलब MPPEB। जो एप्लीकेशन आपको फिल करना है वो ऑनलाइन भरना है और जो एग्ज़ाम होगा वो भी आपको ऑनलाइन ही देना है। अब बात करते हैं कुछ खास डेट्स की। तो जो MP pnst 2023 का एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने का डेट जो है वो आ चुका है, वो है 15 फेब 2023 से। तो 15 फेब 2023 से आप लोग MP PNST के एग्जाम्स को के फॉर्म को फिल कर सकते हैं, मतलब आज से सिर्फ दो दिन बाद। अब जो एग्जाम का फॉर्म आपको भरना है वो 15 फेब से लेकर 1 मार्च तक आपको फॉर्म फिल कर सकते हैं। आप इस बीच में आपको फॉर्म फिल कर देना है। 15 फेब से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, 1 मार्च तक फॉर्म चलेंगे। अगर कोई मॉडिफिकेशन है तो मॉडिफिकेशन के साथ फॉर्म को सबमिट करने की डेट 6 मार्च है। और एग्जाम जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है MP pnst का, उसका भी डेट डिक्लेयर हो चुका है। 8 जून 2023 को इसका एग्जाम होना है, जो कि ऑनलाइन मोड में होना है।
अब सबसे पहले बात करते हैं कि कौन बच्चा MP PNST 2023 को दे सकता है, मतलब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। सबसे पहले जो बच्चा है, जो स्टूडेंट है, जो ये MP PNST exam देना चाह रहा है, वो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, मतलब इंडिया का रहवासी होना चाहिए। और MP PNST देने के लिए खास बात यह कि बच्चा मध्य प्रदेश का डोमिसाइल होना चाहिए, मतलब मध्य प्रदेश का ही वो रहवासी होना चाहिए। अदर स्टेट के बच्चे MP PNST को नहीं दे सकते। एजुकेशन क्राइटेरिया की बात करें तो अगर कोई बच्चा MP PNST देना चाह रहा है तो उसको आपका ट्वेल्थ का जो एग्जाम है वो पास कर चुका होना चाहिए और उसका एजुकेशन जो है वो मध्य प्रदेश में ही होना चाहिए। एग्जाम में 45% मार्क्स उसको स्कोर करने हैं। उसके ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट कंपलसरी होना चाहिए और उसमें उसको कम से कम 45% मार्क्स होने चाहिए। जो रिजर्व कैंडिडेट के स्टूडेंट्स है, मतलब ओबीसी, एससी, एनटी, ये सब के जो कैंडिडेट्स है उनको 5% रिलैक्सेशन है, मतलब 40% मार्क्स के साथ वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है उनको एटलीस्ट 45% मार्क्स होना फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश में, और जो अदर कैटेगरी के स्टूडेंट्स है उनको 40% मार्क्स होना। एज की बात करें तो 17 साल से 30 साल के बीच की उम्र होनी चाहिए 1 अक्टूबर 2022। और जो कैटेगरी के स्टूडेंट्स है, रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स जो है उनको 5 साल की छूट दी गई है, मतलब वो लोग जो है 35 इयर्स की एज तक भर सकते हैं। अब जो डॉक्यूमेंट है उसमें आपको टेंथ का सर्टिफिकेट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आपकी डेट ऑफ बर्थ, जो एज हम लोग काउंट करने वाले, एग्जाम वाले जो डेट काउंट करने वाले हैं, वो टेंथ के सर्टिफिकेट पे डेट ऑफ बर्थ दी रहेगी, वही डेट ऑफ बर्थ जो है आपकी ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ मानी जाएगी। तो आपके अगर टेंथ के सर्टिफिकेट में अगर कोई दिक्कत है, कोई डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम है, तो उसको फटाफट पहले ही क्लियर करा लीजिए। अब ये MP PNST का जो एप्लीकेशन फॉर्म 2023 का ऑनलाइन भरा जाना है, उसको भरना कैसे है? सबसे पहले आपको एक वेबसाइट को विजिट करना होगा जो है mponline.gov.in, www.mponline.gov.in। यहाँ पर जैसे ही आप ये वेबसाइट को ओपन करेंगे, आपके होम स्क्रीन पे एक ऑप्शन आएगा सिटीजन सर्विसेज। उस सिटीजन सर्विसेज ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद नेक्स्ट आपको शो होगा एक एप्लीकेशन का बटन, एक एप्लीकेशन का ऑप्शन आपको शो होगा, उस पर क्लिक करना है। अब उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे, उसमें से आपको सिलेक्ट करना है पीईबी। पीईबी पे सिलेक्ट करने के बाद अब आपके सामने एक बटन आएगा कंटिन्यू, और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको जो है आपकी एजुकेशनल डिटेल भरने के लिए एक फॉर्म अपीयर हो जाएगा। उसमें आप जब एजुकेशन डिटेल पूरी फिल कर लेंगे अपनी, उसके बाद आपको आपकी फोटोग्राफ।
hand written declaration form और साइन, इन तीनों का जो जेपीजी इमेज आपको आपने ऑलरेडी बनाया हुआ होगा वो आपको अपलोड करना होगा और उसके बाद आप इस फॉर्म को सबमिट कर देंगे। जब ये फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा उसके बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा और प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आप जब पेमेंट सक्सेसफुली कर देंगे इसका, तो आपको डाउनलोड फॉर्म करने का एक ऑप्शन आएगा जिसको आप फर्दर प्रोसेस के लिए अपने पास सेव रखेंगे। अब जो एप्लीकेशन फीस है, जैसे जनरल कैटेगरी या अनरिजर्व कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स है उनके लिए चार सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहेगी और जो एस टी, एस सी, ओबीसी या फिजिकली डिसेबल्ड जो स्टूडेंट्स है उनके लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस होगी। अब ये जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो ये फॉर्म फिल करते टाइम पे आपको आपके साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रेडी रखने हैं। सबसे पहले आपको आपका एक कलर्ड फोटोग्राफ रखना है जिसका बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए और उसको आप स्कैन करा के जेपीजी फॉर्मेट में रखेंगे। वैसे ही सेम आप आपकी साइन को जेपीजी फॉर्म में स्कैन करा के रखेंगे। एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन रहेगा विथ साइन, वो भी आपको स्कैन करा के जेपीजी फॉर्मेट में रखना है। साथ में आपको आपके ट्वेल्थ और टेंथ के जो सर्टिफिकेट्स है उनको भी स्कैन करके आपको प्रॉपरली रखना है, जिसमें टेंथ का डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो डेट ऑफ बर्थ है वो टेंथ के डॉक्यूमेंट पे जो लिखी रहेगी वही कंसीडर की जाएगी। और उसके बाद बाकी सभी डॉक्यूमेंट, जैसे मान लीजिए आप अगर कैटेगरी में अगर अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपके कैटेगरी का जो भी कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो आपको रेडी रखना है। देन उसके बाद बात करते हैं MP PNST के एग्जामिनेशन पैटर्न की कि कैसे आपका एग्जाम होने वाला है, कौन-कौन से सब्जेक्ट उसमें पूछे जाएंगे, कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे और कितने कितने मार्क्स का वेटेज होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि सब, सब, सब्जेक्ट की। तो इसमें इंग्लिश, फिजिक्स, जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री, ये पांच सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। हर एक सब्जेक्ट में से 30-30 क्वेश्चन आएंगे, मतलब इंग्लिश के 30 क्वेश्चन, फिजिक्स के 30 क्वेश्चन, जूलॉजी के 30 क्वेश्चन, बॉटनी के 30 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 30 क्वेश्चन। टोटल पांच सब्जेक्ट, हर एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क आपको मिलेगा, मतलब टोटल एग्जाम होगा 150 नंबर का, 150 मार्क्स का एग्जाम होगा। जो एग्जाम होने वाला है वो 2 घंटे का एग्जाम होने वाला है। हर एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क है, तो तैयारी अच्छे से करना है, जिसमें बायोलॉजी सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है क्योंकि जूलॉजी में से 30 क्वेश्चन मतलब 30 नंबर और बॉटनी में से 30 नंबर ये आपको पूछे जाने वाले हैं।
इंग्लिश में आपको जनरल ग्रामर पूछा जाएगा, बहुत कुछ हाई फाई नहीं पूछा जाएगा, तो इंग्लिश को लेकर इतने घबराने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये था आपके MP PNST के एग्जाम फॉर्म के बारे में डिटेल। और MP PNST की जब भी कोई अपडेट आएगी हम हमारे YouTube channel Bhushan science पे आपके लिए वो अपडेट लेकर आएंगे। और आपके bsc nursing के रेग-, रेगुलर कंटेंट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए। Bye, have a nice day and thank you.